जब मलिन बस्तियों में भी छापे पड़ने शुरू होंगे और वो छापा चल रहा है तो चलना आश्चर्य नहीं होनी चाहिए। एक आध भाजपा के नेता के यहाँ छापा पड़ा है बिहार में, जरा नाम बताइए तो। वहाँ सैया भैया कोतवाल तो उनको काहे को डर लगेगा? जो काम करने वाले लोग तो कोई दिखाई पड़ रहा है, सब बहरूपिया टाइप के जितने लोग हैं सब दिखाई पड़ रहे हैं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Cities, मैं आपके साथ प्रेमराज। देखिए, जेडीयू के एमएलसी हैं, उनके घर आईटी की छापेमारी चल रही है। इसी पे बात करने के लिए हमारे साथ RJD के प्रवक्ता हैं शक्ति यादव। फिर से बिहार में आईटी की छापेमारी शुरू हो गई।
देखिए, इनकम टैक्स, ईडी और सीबीआई की छापे बिहार में हो, वह भी विपक्ष के घरों पे हो तो आश्चर्य नहीं करनी चाहिए।
क्यों?
अब वो दिन दूर नहीं जब मलिन बस्तियों में भी छापे पड़ने शुरू होंगे। भारतीय जनता पार्टी कम अपने एजेंसियों का दुरुपयोग करती है और वो छापा चल रहा है तो चलना आश्चर्य नहीं होनी चाहिए। जो भाजपा में अघाल पोठिया सब बिहार में बैठा हुआ वहाँ एक वो देखे हैं छापा मारते हुए, तो डिस्क्रिमिनेशन ऑफ एक्शन जब सामने खुल करके आती है ना तो सवाल खड़े हो जाते हैं। ये तो एजेंसियां जांच करती है, पर जब राजनीतिक दबाव में करती है, किसी के कहने पे करती है, तो सवाल तो सामने आ जाता है। तो मेरा मत इन मामलों में स्पष्ट है कि आप छापा मारते हो, आप मारिए, लेकिन डिस्क्रिमिनेशन ऑफ एक्शन नहीं दिखना चाहिए आपके कार्यक्रमों में। एक आध भाजपा के नेता के यहाँ छापा पड़ा है बिहार में, जरा नाम बताइए तो। एक को व्यक्ति के यहाँ कुंडली मार के बैठे हुए किसी के यहाँ बैठ पड़ा है छापा, वहाँ सैया भैया कोतवाल तो उनको काहे को डर लगेगा? सवाल तो सामने है ना। छापा अगर समदर्शता के साथ अगर पड़े तो पड़ना चाहिए ना। अडानी के मामला तो आ रहा है सामने खुल कर करके। अब तो जीवन बीमा का पैसा अब जोखिम में चला गया ना करोड़ों भारतीयों का। बिन इशारे के थोड़ी निवेश किए गए। फ्रॉडिज्म खुल करके सामने आया है, सेबी चुप्पी साधे हुए है, एजेंसियां चुप्पी साधे हुई है, प्रधानमंत्री चुप्पी साधे हैं।
अच्छा, अरवल में एक घटना घटा है और उस घटना में कहा जा रहा है कि यादव समुदाय के जो लोग हैं वो स्वर्ण समुदाय पे हमला कर रहे हैं। BJP के लोग कहना है कि आप ही के मंत्री हैं आलोक मेहता, उन्होंने एक नारा दिया था सौ में नब्बे शोषित हैं वो भाग हमारा है, तो क्या अब आ, जो यादव लोग हैं वो स्वर्ण पे हमला करेंगे? और लालू यादव भी कहते थे कादो कि बुरा बाल साफ करो।
भाजपा मेंटल हो चुकी है, सौ में नब्बे का मतलब जाति नहीं, शोषक और शोषित, वो किसी जाति धर्म मजहब का हो सकता है जी। लेकिन जो लोग बौड़ाए हुए हैं, जाति उन्माद फैदा फैलाने की कोशिश कर रहे हैं, तो परेशानी तो उनको हो ही रही है। भाजपा पूरे तौर पर बिहार में जो सिमट रही है तो अकारण कोहराम मचा रही है। कानून को भी ठेंगा दिखाने में लगी हुई है, लेकिन कानून चुपचाप बैठेगी नहीं। जात किसी भी विवाद को जातीय चश्मे से नहीं देखना चाहिए। अगर यही चश्मा अगर था तो मधुबनी में दिखाना चाहिए था चश्मा ना। पांच क्षत्रिय परिवार की हत्या हुई तो उस समय कौन सा जातीय रंग दिया गया था? भाजपा चुप क्यों थी, जरा बताएं।
राजीव प्रताप रूडी हैं, केंद्र में मंत्री थे, फिलहाल वो एक सांसद हैं और उनका कहना है कि अब तो हमें पार्टी में कुछ भी नहीं हो रहा है, केवल हमें बुलाया जाता है भाषण सुनने के लिए और भाषण सुनकर चले जाते हैं। क्या आप BJP के अंदर भी खींचतान शुरू हो गया?
भारतीय जनता पार्टी के अंदर एक असंतोष की प्रकाष्ठा है। दो व्यक्ति देश चला रहा है, दो व्यक्ति बेच रहा है, दो व्यक्ति खरीद रहा है, सब लोग वहां पर चाकरी कर रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी के अंदर में लोकतंत्र अब नहीं रह गया है, वह अभिव्यक्ति समाप्त हो चुका है। क्या हाल कर दिया रूढ़ी जी का, देखिए अटल जी के जमाने से मंत्री हुआ करते थे, बैठा दिए घर है। एक भी कॉम्पिटेंट लोग जो काम करने वाले लोग थे कोई दिखाई पड़ रहा है? सब बहरूपिया टाइप के जितने लोग हैं सब दिखाई पड़ रहे हैं। जो मोदी चालीसा पढ़ने वाले लोग हैं वही है भाजपा के अंदर में, नौकरी कर रहे हैं। सांसदों को भी पूछ नहीं है जी, वहाँ तो फरमान सुनाए जाते हैं, वहाँ कोई लोकतंत्र है ही नहीं। एक उन्मादी संगठन बनकर के रह गया है, जिसको न विकास से मतलब है, न रोजगार से मतलब है, न महंगाई से मतलब है, न लाचारी से, न बेबसी से, न देश की अर्थव्यवस्था से।
जो बात आप राजीव प्रताप रूडी को लेकर बात कर रहे हैं, वैसा ही एक मामला जेडीयू के भी अंदर देखा जा रहा है। उपेंद्र कुशवाहा लगातार मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पे तेवर अपनाए हुए हैं।
उपेंद्र कुशवाहा जी के संदर्भ में मुख्यमंत्री जी बोल चुके हैं, वह रहना तो रही है जहाँ जिसकी भाषा बोल रहे हैं वहाँ जाना तो जाइए, आपकी मर्जी, लेकिन आप तो भाजपा की भाषा बोल रहे हैं। आपकी परेशानी है उमेश कुशवाहा के बढ़ते प्रभाव से, तो उनका विषय है और जदयू ने स्पष्ट कर दिया है। और जिनके अतीत इस तरह के रहे हैं उस पर तो कोई सवाल ही नहीं हम लोग कर सकते हैं।
तो चलिए, RJD के प्रवक्ता थे, छापेमारी पे भी जवाब दे दिया इन्होंने और कहना है कि वो दिन दूर नहीं कि झोपड़पट्टी में भी छापेमारी शुरू हो जाएगी। बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहें live city के साथ। Live cities को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कीजिए, हमारे Facebook पेज को लाइक करना बिल्कुल न भूलें। धन्यवाद।